आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं monkey pox virus के बारे में, monkey pox disease के बारे में भी आप कह सकते हैं, क्योंकि विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने monkeypox जो डिजीज़ है इसको एक ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया है, क्योंकि पूरे विश्व भर में सत्रह हज़ार से ज़्यादा लोग जो हैं इस डिजीज़ से इफ़ेक्टेड हो चुके हैं। हमारे भारत में भी जो तीन केस हैं वो केरला में मिले हैं और एक केस जो है दिल्ली में मिली है। तो इसी monkeypox virus के बारे में मैं डिटेल से इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। 23 जुलाई को विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने ये डिक्लेयर किया कि जो ये monkeypox डिजीज़ है ये एक पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी बन चुकी है अंतर्राष्ट्रीय लेवल के लिए, क्योंकि पहले ये जो रोग था केवल अफ्रीकन कंट्रीज़ तक सीमित था, लेकिन अब क्या है ये विश्व भर में धीरे धीरे दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, इसलिए इसको एक इमरजेंसी डिक्लेयर किया है। तो आइए अब हम बात करते हैं ये डिजीज़ क्या है। तो इसको कहते हैं ह्यूमन monkeypox बोलते हैं। तो इसमें वायरस कौन सा रहता है, वो है monkeypox virus, जो कि वेस्ट अफ्रीकन कंट्रीज़ में जब से सबसे ज़्यादा पाया जाता था 2017 से लेकर 2019 तक। लेकिन इस साल जो है ये आउटब्रेक डिक्लेयर कर दिया गया है क्योंकि हर जगह फैलता जा रहा है। अब तक पाँच लोग जो है मंकी वायरस डिजीज़ से मर चुके हैं वेस्ट अफ्रीकन कंट्रीज़ को छोड़ के। जिन देशों में नहीं पाया जाता था ये रोग, वहाँ पर पाँच लोगों की डेथ हो चुकी है इस रोग से। अब इसका जो वायरस का जो मेन सोर्स है, जैसे कि कोविड चाइना से फैला था, तो ये जो वायरस है कहाँ से उत्पन्न हुआ है, तो ये वायरस उत्पन्न हुआ है नाइजीरिया से, जो कि एक कंट्री है वेस्ट अफ्रीका में। और इसका जो फर्स्ट आउटब्रेक क्या है, मतलब ये अफ्रीकन कंट्रीज़ को छोड़कर कहाँ पे इसको सबसे पहले पाया गया, सबसे पहले इसको पाया गया है लंदन और इंग्लैंड जैसी कंट्रीज़ में। आज की परिस्थिति के बारे में अगर हम बात करें तो सत्तानवे परसेंट जो केसेस हैं, नाइन्टी सेवन परसेंट जो केसेस हैं अफ्रीका के बाहर जो मिल रहे हैं। तो ये जो रोग है monkeypox, इसको एंडेमिक रोग कहा जाता था पहले, क्योंकि एंडेमिक क्या होता है, जो केवल एक ही देशों में होता है, जैसे अफ्रीकन कंट्रीज़ में ही ये रोग पहले होता था तो इसको एंडेमिक बोलते थे। जैसे कि कोविड जो एकदम से विश्व भर में फैलने लगा उसको बोलते थे पैंडमिक। तो ये जो क्या था monkeypox पहले एक एंडेमिक था जो अफ्रीकन कंट्रीज़ में ही पाया जाता था, लेकिन अफ्रीकन कंट्रीज़ के अलावा भी जो 97 परसेंट जो केसेस बाहर मिलते थे वो किसको होता था, ऐसी कम्युनिटी जहाँ पर आदमी आदमी से सेक्स कर रहा है या फिर बहुत सारे लोगों के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप में है, तो उन लोगों को ज़्यादा होता था 97 परसेंट केसेस। monkeypox जो इन्फेक्शन है ये एक वायरल डिजीज़ है जो कि इंसानों को भी हो सकता है और प्राणियों को भी हो सकता है। अब हम इसके लक्षण के बारे में बात करेंगे कि हमको इसमें क्या-क्या लक्षण देखने को मिल सकते हैं। तो इसमें पहला लक्षण रहता है हमको बुखार आता है और हमारे जो भी लिम्फ नोड्स रहते हैं उनमें एकदम सूजन आना चालू हो जाता है, हमारे शरीर में एकदम चकत्ते पड़ने लग जाते हैं, खुजली होने लग जाती है, रैशेस हो जाते हैं, ब्लिस्टर्स हो जाते हैं और उन ब्लिस्टर्स में क्या होता है, पस हो जाता है और वो पस के थोड़े दिनों बाद क्या होता है, फूट जाता है। अब हम बात करते हैं, एक बार अगर हम इस वायरस के कांटेक्ट में आ गए तो हमको लक्षण दिखने में कितने दिन लग सकते हैं। तो पाँच से लेकर इक्कीस दिन तक लग सकते हैं। अगर आप इस वायरस के कांटेक्ट में आ चुके हैं तो पाँच से लेकर इक्कीस दिनों के अंदर अंदर आपको ये लक्षण देखने को मिल सकते हैं। ये जो monkey pox virus है या फिर डिजीज़ बोल सकते हैं, ये स्पेशली क्या होता है, बच्चों को, प्रेग्नेंट लेडीज़ को हो सकता है और उन लोगों को हो सकता है जिनका इम्यून सिस्टम वीक है, जो बीपी के पेशेंट हो गए, शुगर के पेशेंट हो गए, एचआईवी के पेशेंट हो गए, जो एल्डरली पीपल हैं जिनकी एज ज़्यादा हो चुकी है, तो उनको ये ज़्यादा होने के चांसेस हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे कि जो monkeypox virus है आदमी से आदमी को कैसे फैलता है। मान लीजिए कि कोई पर्सन है ऑलरेडी इन्फेक्टेड है monkeypox virus से, अगर आप उसके कांटेक्ट में आ जाते हैं, उससे हैंडशेक कर रहे हैं, उससे गले मिल रहे हैं, या फिर उसका जूठा पानी पी रहे हैं, जूठा खाना खाया हुआ आप खा रहे हैं, किसिंग कर रहे हैं, सेक्सुअल रिलेशनशिप मेंटेन कर रहे हैं, तो क्या हो रहा है, आप दोनों के जो बॉडी के फ्लूइड्स हैं वो एक्सचेंज हो रहे हैं। तो ऐसी परिस्थिति में क्या होता है, आपको भी ये वायरस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, आपको भी ये monkey pox डिजीज़ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगला कंडीशन आता है जो इन्फेक्टेड पर्सन है, अगर आपके सामने छींक रहा है, खांस रहा है, अनप्रोटेक्टेड मतलब उसने हाथ भी नहीं रखा हुआ है, तो ये क्या होता है, एयरबॉर्न रूट के थ्रू आपको होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए क्या करना है हमको, अगर वो कोई खांस रहा है तो उसको बोलना है आगे करचीफ रख के खांसे, या फिर आप खुद करचीफ रख सकते हैं, ऐसे आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि ये जो रोग हुआ है हमको ये पता कैसे लगेगा हमको कैसे हुआ है। तो इसको कंफर्म करने के लिए जो वायरस का डीएनए टेस्ट है वो करना पड़ेगा, तभी आपको ये कंफर्मेशन मिलेगी कि आपको ये रोग हुआ है। अभी तक इस रोग का कोई भी treatment नहीं है। जिस तरीके से कोविड का भी कोई treatment हमको स्टार्टिंग में नहीं मिला था, जैसे जैसे दिन गुजरे उसके लिए वैक्सीन बने, उसके लिए मेडिसिन आए, तो उसी तरह से ये रोग भी है।
एक नया स्मॉल पॉक्स और monkeypox vaccine जो है मॉडिफाई करके बनाया गया है, वैक्सीनिया अंकारा बोल के, उसको अप्रूव हो चुका है वो वैक्सीन, लेकिन उसका जो अवेलेबिलिटी है बहुत ही कम है, बहुत ही कम जगह पे वो अवेलेबल है और वो प्रोडक्शन भी उसका बहुत ज़्यादा नहीं है। ये जो रोग है monkeypox इलनेस जो है, ये यूजुअली बहुत ही इसके जो है लक्षण रहते हैं बहुत ही कम रहते हैं और इसमें जो है आदमी अच्छी तरीके से रिकवर भी हो जाता है अगर उसको अच्छी तरह treatment मिल जाए। तो इसका जो डेथ रेट है, डेथ रेट जो है वो भी उतना नहीं है, एक परसेंट से दस परसेंट तक वेरी करता है। डेथ परसेंट जो इसका है एक से लेकर दस परसेंट तक वेरी करता है। मान लीजिए अगर सौ लोगों को ये इन्फेक्शन हुआ है तो उसमें से जो डेथ हो सकती है वो एक आदमी की हो सकती है या फिर दस आदमी की हो सकती है। तो यही जो एस्टिमेशन था वो कोविड इन्फेक्शन के लिए भी लाया गया था, उसमें भी डेथ रेट जो है one percent to ten percent ही दिला, लेकिन बाद में देखा आप लोगों ने कैसे वो एक बहुत बड़ी महामारी बन गई। तो आप लोगों को इसमें क्या-क्या सावधानी बरतनी है वो मैं बता सकता हूँ। आप लोगों को जो है अपना पर्सनल हाइजीन जो है बहुत अच्छे से मेंटेन करना पड़ेगा। आप जो हैंड वॉश प्रैक्टिस करते थे कोविड के टाइम पे, आपको फिर से वो स्टार्ट कर देनी है और आपको फिर से मास्क पहनना है। आप कहीं भी पब्लिक प्लेसेस में जा रहे हैं तो मास्क का यूज़ करना कंपलसरी है। और जो मैंने ऑलरेडी सेक्सुअल रिलेटेड एक्टिविटीज़ के बारे में बताया था कि मल्टीपल सेक्सुअल रिलेशनशिप आप लोगों को नहीं रखनी है। अंत में बस बस यही कहना चाहूँगा, सावधान रहिए, सतर्क रहिए और सुरक्षित रहिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक का बटन दबाइए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपको आगे भी इसी तरह के वीडियोज़ देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।